दोसो अक्सर कहा जाता है कि टेस्ट क्रिकेट जो होता है वो बोरिंग होता है लेकिन कुछ ऐसे अटेकिंग बलेबाज भी थे जिन्होंने इस फॉर्मैट को फिर से जिन्दा कर दिया आज जानेंगे उनी बलेबाजों के बारे में और बात करेंगे टेस्ट क्रिकेट के पांच सबसे ज़दा महंगे ओवर्स की नमबर वन और नमबर फोर आपको जरूर सर्प्राइस करेंगे नमबर फाइब शाहिद अफरीदी वर्सस हर्भजन सिंग दोसो शाहिद अफरीदी की बलेबाज ये गैंबल की तरह हुआ करती थी जब भी वो नहीं चलते थे तब जीरो पर आउंट हो जाते थे लेकिन जब भी वो चलते थे वो सामने वाली टीम के पसीने छोड़ा दिया करते थे टीम इंडिया के खिलाफ दो इंसिडेंट ऐसे हैं जब उन्होंने अपनी बलेबाजी से पूरा मैच ही पलट के रख दिया पहला इंसिडेंट है जब उन्होंने एश्विन के खिलाफ छक्का लगा कर एशिया कब जीता था हलाके भी बात करेंगे हरबजन सिंग के उस ओवर की जिसके बाद लंबे समय तक उन्हें गेंदबाजी से दूर रखा गया इंडिया बनाम पाकिस्तान टेस्ट मैच में पाकिस्तान की पारी का 136 वा ओवर चल रहा था और अफरीदी क्रीस पर बोर हो चुके थे उन्हें सामने हरबजन सिंग नजर आये और उन्होंने हरबजन की पहली चार गेंदो पर चार छक्के लगा दिये बाद में एक डबल और एक सिंगल से ओवर के स्कोर 27 रन तक पहुच गया ये किसी भी इंडियन गेंदबाज द्वारा फेका गया सबसे महंगा ओवर था जो रूट और केशव महराज का नाम एक लाइन में सुनकर किसी को भी लगेगा कि शायद महराज गेंदबाजी कर रहे हो और रूट बलेबाजी लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं था इंग्लेंड और साउथ आफ्रीका के बीच टेस्ट मैच चल रहा था और रूट शांदर गिनवाजी करतो हुए तीन विकेट चटका चुके थे टेस्ट मैच के चौथे दिन उमीद यही थी कि रूट अपनी स्पिन से टेलेंडर्स को भी आउट कर देंगे लेकिन किशब महराज ने पहले तो भई उनके ओवर में तीन लगतार चौके लगाए और उससे भी जब उनका मन नहीं भरा तो उन्होंने लगतार दो छक्के लगा दिये आकरी गेन 22 के लिए चली गए और इस तरह से ओवर में बने 28 रन और इसमें महराज की बले से आए पूरे 24 रन दोस्तो जेमस एंडरसन की गेनबाजी पर अभी भी बलेबाजी करना मुश्किल है और जब ये ओवर हुआ था तब वो नए थे और इससे भी जादा खतरनाक थे लेकिन जॉर्ज बैली को ऑस्ट्रेलियन टीम दोरा क्विक रन बनाने का टास्क दिया गया था और उन्होंने ऐसा ही किया उन्होंने जीमस एंडरसन के ओवर में तीन छक्के और दो चौके और एक डबल के साथ पूरे 28 रन बनाए जॉर्ज बैली की शांदा बलेबाजी के बाद उस्ट्रेलिया के लीड और बढ़ गई और आगे चल कर उस्ट्रेलिया ने एशिस को भी जीता हलाकि इतनी शांदा बलेबाजी करने वाले जॉर्ज बैली ने अपने पूरे करियर में केवल 5 टेस्ट ही खेले क्या आपको लगता है दोस्तों उन्हें और टेस्ट मैचेस खेलने चाहिए थे हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं विस्ट इंडीज और सौध अफ्रिका के खिलाफ टेस्ट मैच का तीसरा दिन चल रहा था और ब्राइन लारा 150 पर बैटिंग कर रहे थे दिन का आखरी ओवर था और उसे फेकने के लिए बुलाया गया आर जे पीटरसन को दिन के आखरी ओवर में बलेबास रिस्क नहीं लेते और एकसर गेंबास रन रोक लेते हैं हाला कि ब्राइन लारा जब अच्छी रिदम में होते हैं तब उन्हें कोई भी नहीं रोक पाता था इस ओवर में भी यही हुआ लारा के नाम पर दानिश कनेरिया के खिलाफ 26 रन मारने का रिकार्ड था जो कि एक ओवर में सबसे ज़ादा था लारा ने इस ओवर में वो रिकार्ड तोड दिया पीटरसन की गेन पर चौका फिर दो छक के और फिर चौको की हैट्रिक लगा कर ओवर को 28 रनों तक पहुचा दिया और ये बन क्या सबसे महंगा ओवर सबसे लगे समय था कि इस रिकार्ड को कोई भी तोड नहीं पाया लेकिन अब वो तूट चुका है आए जानते हैं कौन है वो लेजेंड पैट्समैन जिसने इस रिकार्ड को तोड़ा है इस लिस्ट में अब तक जिनका भी नाम था वो या तो दोस्तों लेजेंड बैट्समैन थे या ठीक ठाक बलेबास ही कर लेते थे लिकिन बुमरा का नाम इस लिस्ट में नंबर वन पर होना हैरानी की बात है बुमरा ने ये कारनामा तब किया जब वो 2 जुलाई 2022 को इंगलेंड के खिलाफ टेस्ट मैच में उतरे ये टेस्ट मैच का दूसरा दिन था और इंडिया को स्कोर 400 प्लस करने के लिए एक बढ़िया फिनिश चाहिए थी बुमरा का इंडियन कैप्टन के रूप में ये पहला मैच था और उन्होंने ब्राट के ओवर में 35 रन ठोक दिये 29 रन उनके बल्ले से निकले और 6 रन एक्स्ट्रा थे बुमरा ने इस ओवर में 2 चक्के और 4 चके मार कर ओवर को टेस्ट क्रिकेट के सबसे महंगा ओवर बना दिया वैसे बोलिंग एंड पर खड़े स्ट्वेट ब्राट के लिए ये कोई नई खटना नहीं थी क्योंकि इससे पहले भी वो T20 क्रिकेट में सबसे महंगा ओवर ते चुके हैं तो दोस्तों ये थे टेस्ट क्रिकेट के सबसे महंगे ओवर्स इनमें से कौन से आपने लाइव देखे हैं हमें कॉमेंट करके बताएए क्रिकेट से जोड़ी और वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन प्रिस करें जिससे आपसे हमारी कोई भी वीडियो मिस ना हो मिलते हैं दोस्तों के लिए वीडियो में अपना बहुत ख्याल रखें बाबाई